तो इस वीडियो में हम जो है सेल इनवॉइस बनाना सीखेंगे, gst लगा के gst वाला बिल बनाना सीखेंगे। तो उसके लिए सबसे पहले हम माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल ओपन करेंगे। जैसे कि यहाँ पर टाइप फॉर सर्च, ठीक है ना, यहाँ पर सर्च करने के लिए टाइप करना है एक्सेल। आप इसको स्टार्ट बटन पे जाके एक्सेल ओपन कर सकते हैं, कहीं से भी ओपन कीजिए, एक्सेल ओपन होना चाहिए। तो ये एक्सेल ओपन हो गया। इसके बाद जो है हमारा ये देखिए इंटरनेट चलता होना चाहिए। तो यहाँ से जो है हम, हम कुछ बना हुआ टेम्पलेट लेंगे। यहाँ पर सर्च करेंगे सिंपल इनवॉइस, उसके बाद एंटर करेंगे। तो यहाँ पर बहुत सारे देखिए टेम्पलेट्स बने हुए नजर आएंगे। तो हम ये वाला देखिए जो सिंपल इनवॉइस है इसको ले रहे हैं। तो उसके बाद क्रिएट पे क्लिक करना है। तो ये देखिए इस प्रकार से कुछ लिख के आ गया कि क्या कुछ कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर सेल इनवॉइस पे जाएंगे। सबसे पहले क्या करना है, यहाँ पर लोगो लगाना है। तो यहाँ पर देखिए ऐसे क्लिक करना है। यहाँ पर जब आप दो बार क्लिक कीजिए और उसके बाद क्या कीजिए, चेंज पिक्चर कर दीजिए और फ्रॉम फाइल क्लिक कीजिए। फिर जो जहाँ पर आपने जो अपना मतलब लोगो रखा हुआ है उस लोकेशन पे जाके उस पर क्लिक करके इंसर्ट कर लीजिए। तो ये देखिए लोगो आ गया है। उसके बाद इनवॉइस, यहाँ पर आपने क्या करना है, F2 दबाना है। इसको ऐसे जब ऐसे सिलेक्ट करेंगे तो ऐसे सिलेक्ट हो गया। F2 दबाना है। F2 दबाने के बाद ये देखिए सबसे नीचे लास्ट में मतलब ये यहाँ पर वो जो कर्सर है आ चुका है। यहाँ पर आप होम बटन दबाइए। होम दबाने पे देखिए सबसे आगे आ गया है। अब यहाँ पर लिखना है टैक्स, लिख के स्पेस कर दीजिए, टैक्स इनवॉइस बन गया, एंटर कर दीजिए। और योर कंपनी नेम, यहाँ पर जो है कंपनी का नाम लिखना है। यहाँ पर लिख देते हैं ABN FAST trading company. ऐसे ही इसको मैंने बना दिया, ABN FAST trading company अपनी है। यहाँ पर स्लोगन दे सकते हैं, अगर ये नहीं देना तो आप एड्रेस भी दे सकते हैं यहाँ पर। जैसे ये मैंने एड्रेस दे दिया है, यहाँ पर एड्रेस फ़ोन नंबर दे सकते हैं आप, फ़ोन नंबर भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पर सारा लिख दीजिए। उसके बाद आप क्या करना है, एक और यहाँ पर हमें क्या करना है, gst नंबर भी देना पड़ेगा। तो यहीं पर आप जो है अपना gst नंबर भी दे सकते हैं। ये ऐसे ही मैंने दे दिया gst गलत मलत, तो आपने अपना जो असली gst है वो देना है। यहाँ पर डेट आ गई है बिल की, तो यहाँ पर देखिए टुडे डेट ले रहा है। तो यहाँ पर अगर आपने चेंज करना तो वो डेट आप चेंज कर सकते हैं। तो मैं यही ले रहा हूँ और इनवॉइस नंबर बारह ले रहा हूँ। कस्टमर आईडी अगर है तो वो दे दीजिए, अगर नहीं है तो कोई ज़रूरत नहीं है। तो इस प्रकार से देखिए ये हो गया। अब नीचे चलेंगे, टू मतलब ये बिल किसको बना रहे हैं, ये बना रहे हैं हेमराज एंड कंपनी, ठीक है ना, मतलब कम हो गया। यहाँ पर एड्रेस दे देते हैं, ठीक है। यहाँ पर gst नंबर वगैरह दे दीजिए ऐसे बस, ठीक है। ये gst हो गया। यहाँ पर फ़ोन नंबर, मोबाइल नंबर दे सकते हैं। तो ये देखिए वो कस्टमर का भी आ गया। शिफ्ट टू, अगर ये मतलब टू तो जिसके नाम पे बिल बनाना है वो हो गया, शिफ्ट टू हो गया अगर कहीं और आपने जो माल को भेजना है तो जहाँ पर भेजना है वो यहाँ पर नाम एड्रेस वगैरह आप जो है दे सकते हैं। तो यहाँ पर क्या कर रहा हूँ मैं, यही सेम ही कर देता हूँ कि जो माल भी भेजना है इसी को है। तो मैंने यहाँ से इसको सिलेक्ट करके कॉपी करके इधर पेस्ट कर दिया है। अब यहाँ पर sales person, job method, shipping terms, delivery payment terms, due date वगैरह ये जो है आप लिख सकते हैं। जैसे ये यहाँ पर ट्रांसपोर्ट का नाम वगैरह लिख सकते हैं, कैसे भेजा या कोरियर से भेजा वो लिख सकते हैं। तो जीआर नंबर वगैरह यहाँ पर आप मेंशन कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर मोबाइल ठीक रहेगा और यहाँ पर लिखेंगे सैमसंग ए फाइव, ठीक है, ये डिस्क्रिप्शन में दे दिया। अब यहाँ पर क्या है, ये देखिए यहाँ पर एक ये जो है हमारे पास कॉलम पड़ा है। अब क्या करना है, इस कॉलम को ऐसे आप सिलेक्ट कीजिए, सिलेक्ट करके यहाँ तक सिलेक्ट कर लीजिए। अब यहाँ पर ये देखिए ऐसे क्लिक कीजिए और जो है लाइन कलर, ये देखिए यहाँ से कलर जो है सिलेक्ट कर लीजिए। अब जैसे ये कलर हमने सिलेक्ट कर लिया, अब यहाँ से ऐसे सिलेक्ट कर लीजिए, यहाँ से ये वाला लेफ्ट हुआ नहीं ना, ये देखिए सिलेक्ट किया तो हमारा इधर जो है आ गया है। सिलेक्ट करके कॉलम एक अब दिखने लगा है। अब यहाँ पर हम लिखेंगे एच एस एन। अब यहाँ पर एच एस एन लिख तो दिया, पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आ नहीं रहा कुछ लिखा हुआ। तो उसके लिए क्या करेंगे, यहाँ पर जो है टेक्स्ट का कलर देख लेते हैं। ये देखिए टेक्स्ट का कलर जो लिया तो आ गया। इसको आप सेंटर में कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये ऐसे एक एच एस एन दे दिया है, नंबर होता है वो दे दिया। अब यहाँ पर जो देना है प्राइस देना है, कितने का, पाँच हजार रुपये का है। अगर कुछ डिस्काउंट है तो वो आप यहाँ पर ऐसे दे सकते हैं कि पाँच सौ रुपये का इस पर डिस्काउंट है। ये पैंतालीस सौ रुपये का बन गया। अब क्या कीजिए, ऐसे इन तीनों को सिलेक्ट कर लीजिए, नीचे आ जाइए।
ऐसे राइट क्लिक करके फॉर्मेट सेल पे जाइए और इसको आप जो है न्यूमेरिक करके ओके कर दीजिए। ठीक है, न्यूमेरिक नंबर करके ओके कर दीजिए। तो ये देखिए ये नंबर पे आ गया। अगर आप चाहते हैं कि जो है रुपीज़ पे आए तो जैसे ही इसको कर लेते हैं, ये देखिए टोटल इसको, इसको एक तो इसका भी फॉर्मेट ठीक करना है, फॉर्मेट सेल इसको नंबर में कर देते हैं। तो ये जो टोटल है इसको रुपीज़ में हम कर सकते हैं। नंबर सेल में कस्टम में आ गया ना, इसको थोड़ा ये देखिए ये आ गया नीचे, इसको ओके कीजिए। तो ये देखिए रुपीज़ लिख के जो है पैंतालीस सौ रुपये आ गया। आप इस प्रकार रुपीज़ भी कर सकते हैं, अगर यहीं से भी करते होते तो यहाँ भी हो जाना था। तो अब क्या है, यहाँ पर हमने जो है टैक्स लगाना है, जैसे सेल टैक्स ये आ गया, इसको यहाँ थर्टी नाइन पे जाके ऐसे सिलेक्ट करके ऐसे राइट क्लिक कीजिए माउस का और इंसर्ट कर दीजिए। इंसर्ट हो गया। अब क्या करेंगे, यहाँ पर लिखेंगे सी जी एस टी, नहीं यहाँ पर जो है टैक्स लगेगा I G S T, I G S T लगेगा। इसको राइट क्लिक करके डिलीट कर देता हूँ। तो जो ये यहाँ पर अब फॉर्मूला लगेगा, बराबर का बटन जो होता है वो दबाया और यहाँ पर लेके जाना है फिर, और ये सिलेक्ट हो गया ना, ये देखिए ऐसे ये जो लिखा है यही चीज होगा। एच थर्टी सेवन जो है ये एच कॉलम हो गया और जो हमारा रो है थर्टी सेवन, ठीक है। ये फॉर्मूला लग रहा है, ये फॉर्मूला यहाँ पर बार पे देख लीजिए कैसे लगाना है। अब क्या करना है, गुना बारह परसेंट, देखिए ये ऐसे आपने जो है फार्मूला लगा लेना है और एंटर कीजिए। पाँच सौ चालीस रुपये जो है टैक्स लग गया। अब यहाँ पर टोटल को डिलीट कीजिए। अब फिर बराबर फिर सबसे ऊपर ले जाइए, ये देखिए थर्टी सेवन इसको सिलेक्ट कीजिए, फिर प्लस का बटन दबाइए, फिर इसको एंटर किए, इसको सिलेक्ट कर लेना है। तो ये देखिए ये जो है फॉर्मूला लग गया, ये वाला जो है फॉर्मूला ऐसे आपने लगा लेना है। मतलब एच जो एच कॉलम है उसमें जो अपना थर्टी सेवन है, थर्टी सेवन को थर्टी एट के साथ जो है जोड़ना है, उस दोनों का जोड़ है यहाँ पर आ जाएगा। एंटर करेंगे तो देखिए पाँच हजार चालीस रुपये ये बन गया। यहाँ पर जो है देखिए इसको डिलीट कर दीजिए, ये इसकी ज़रूरत नहीं है। तो इसको सेव कर लेते हैं, सेव करते हैं डेस्कटॉप पे, सेव, ये हो गया सेव। और ये यहाँ पर भी देखिए ये इस पे आ रहा है, डॉलर बता रहा है, इसको भी फॉर्मेट चेंज कर दीजिए। फॉर्मेट में जाके नंबर में कर दीजिए, चाहे रुपीज़ में कर दीजिए। तो ये जो है ये बिल हमारा जो है बन गया है। अगर मान लीजिए कि ये जो पार्टी है हमारी जो है दिल्ली की नहीं है, ये हमारी मतलब लुधियाना मतलब पंजाब की ही पार्टी है, जैसे अमृतसर कर देते हैं, अमृतसर, तो इसका जो gst नंबर है जीरो थ्री ऐसे कुछ भी मतलब ठीक है ना, जो भी उसका gst नंबर है वो आ जाएगा। और इसको कॉपी करेंगे, इसको इधर ही पेस्ट कर देंगे, इसको कंट्रोल एस के साथ सेव कर दीजिए। अब ये जो है लोकल जो अपना बिल बनेगा, आईजीएसटी वाला तो हमने बना लिया। अब यहाँ पर जो है एक ही स्टेट की अगर हमारी पार्टी हो तो हमें सीजीएसटी और एसजीएसटी लगाना पड़ेगा। तो यहाँ पर सिलेक्ट करके राइट क्लिक कीजिए और यहाँ पर जो है देखिए यहाँ पर लिखिए सीजीएसटी और यहाँ पर कर दीजिए एसजीएसटी और इसको क्या करना है डिलीट। अब क्या करना है, यहाँ पर छः परसेंट लगेगा इसका, छः परसेंट है। तो ये देखिए फॉर्मूला ऐसा बना है, ये ऐसे आपने लगा लेना एंटर। फिर यहाँ पर भी सेम वैसे, तो ये देखिए ये वाला फॉर्मूला लगेगा तो छः परसेंट। अब इसको क्या है डिलीट कर देना है। अब शिफ्ट वाला बटन जो है उसको दबा के रखना है और एरो को ऊपर कर देना है, तो क्या है ऊपर सिलेक्ट होता जाएगा। फिर ऑल्ट दबा के जो बराबर का निशान होता है वो दबा देना है। तो ये देखिए ये पाँच हजार चालीस रुपये जो है हमारा बन गया है। तो इस प्रकार जो है आप जो लोकल बिल है एक ही स्टेट का, वो भी इस प्रकार से जो है gst का बिल आप बना सकते हैं बहुत ही आराम से। देखिए कितना आसान है। तो इस वीडियो में इतना ही है।